नमस्कार, आप सभी दर्शकों का doctor Manjul Joshi YouTube channel में स्वागत है। आज की वीडियो में जानिए सूर्य के बीज मंत्र को सिद्ध करने की विधि।
मात्र सात दिनों में।
ऐसे ही ज्योतिष से जुड़ी जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सूर्य से ही इस पृथ्वी पर जीवन है। सूर्य को ही ऊर्जा का स्रोत माना जाता है। सूर्य महर्षि कश्यप और अदिति के पुत्र माने जाते हैं। भारतीय ज्योतिष में सूर्य को मुख्य रूप से आत्मा का कारक माना गया है। साथ ही सूर्य पिता, राजा, सरकार, प्रकाश, मान सम्मान, यश, दाएँ नेत्र, दिन, ऊर्जा, पराक्रम, राजनीति, चिकित्सा विज्ञान, गौरव, पित्त, कैल्शियम, दवा इत्यादि के मुख्य कारक ग्रह है। कुंडली में सूर्य के अशुभ या नीच राशि यानी तुला में स्थित होने से उपरोक्त बताए गए कारकत्वों में कमी आती है और अशुभ परिणाम मिलते हैं। सूर्य को अर्घ देने से लेकर उसका रत्न माणिक धारण करने तक अनेकों प्रकार के उपाय भारतीय ज्योतिष शास्त्र में वर्णित हैं। इन्हीं उपायों में सबसे प्राचीनतम और सरल सटीक उपाय है सूर्य के बीज मंत्रों का जप करना या करवाना। सूर्य बीज मंत्रों को अगर सिद्ध कर लिया जाए तो फिर सूर्य के सकारात्मक परिणाम मिलते हैं। यदि कुंडली में सूर्य से ग्रहण दोष बनता है, साथ ही पितृदोष हो या अमावस्या दोष हो, तो इन दोषों के निवारण के लिए सूर्य बीज मंत्रों का जप अति लाभकारी रहता है। साथियों, जो भी युवा सरकारी नौकरी की चाह रखते हैं उन्हें सूर्य का यह उपाय अर्थात बीज मंत्रों का जप अवश्य करना या करवाना चाहिए। असाध्य रोग से राहत पाने के लिए और नेत्र ज्योति बढ़ाने के लिए भी सूर्य बीज मंत्र का जप प्रभावी माना गया है। सूर्य मंत्र के जप से कैसा भी रोग क्यों न हो, कुछ ही दिनों में उस रोग से मुक्ति मिल ही जाती है। यदि जन्म कुंडली में सूर्य सप्तम में हो तो विवाह में देरी होती है या वैवाहिक जीवन दुखी होता है, तब भी सूर्य बीज मंत्र का जप अति लाभकारी होता है। सूर्य बीज मंत्र के जप से धन धान्य, प्रतिष्ठा, मान सम्मान, राजपद इत्यादि की प्राप्ति और सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है।
सिंह राशि के जातकों को सूर्य के जप से अत्यधिक लाभ होता है। भगवान श्री राम ने भी रावण पर विजय प्राप्त करने के लिए अगस्त्य मुनि के कथनानुसार सूर्य पूजा, सूर्य मंत्रों का जप और आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ किया था। सूर्य के बीज मंत्र को सिद्ध करने से जन्म पत्रिका में सूर्य के अशुभ प्रभाव खत्म होते हैं, सूर्य से जनित सभी दोष नष्ट होते हैं और सूर्य का शुभ फल बढ़ता है। आइए जानते हैं क्या है सूर्यदेव का बीज मंत्र, कैसे इसे सिद्ध करना है। आगे की वीडियो को आप ध्यान से देखिए। साथियों, सूर्य का बीज मंत्र है ओम घृणी सूर्याय नमः। इसकी जप संख्या सात हजार है, यानी सेवन थाउजेंड टाइम्स। इसका जो जप का समय है मॉर्निंग में आपको करना है, सवेरे। इसे रविवार से आरंभ करना है। शुक्ल पक्ष का रविवार मिले तो बेस्ट रहता है। इस टोटल अनुष्ठान का जो समय है वह है सात दिन, यानी मात्र एक हफ्ता। प्रतिदिन किसी भी रविवार से शुरू करके लगातार 108 मनके की 10 माला आपको रोज जपनी है। तो अगर 1000 जप आप रोज करें, सात दिन में 7000 जप आपके पूर्ण हो जाते हैं। जप के लिए आप लाल चंदन या तुलसी की माला का प्रयोग कर सकते हैं। माला से ही जप करें। मंत्र जप एक नियत समय पर और एक नियत स्थान पर ही करना चाहिए। मंत्र जप के दौरान पवित्रता बनाए रखें। भोजन और आचार विचार शुद्ध और सात्विक रखें। कलयुग में विशेष लाभ के लिए चार गुना यानी अट्ठाईस हजार जप करना चाहिए, जिसे आप सात हजार के चार चरणों में पूरा कर सकते हैं। मंत्र जप पूरा होने के पश्चात दशांश हवन आवश्यक होता है, पर दशांश न बन पड़े तो कम से कम 108 बार हवन अवश्य करना चाहिए। फिर इसके बाद इन मंत्रों के जाप आप प्रतिदिन की दिनचर्या में शामिल कर सकते हैं, या सिर्फ रविवार को ही सूर्य मंत्र का 108 बार जप करें तो सूर्य देव के अच्छे ही परिणाम प्राप्त होते हैं। इस मंत्र के जाप के बाद किसी ब्राह्मण को श्रद्धा और सामर्थ्य के अनुसार द्रव्य दक्षिणा दान दें। यदि आप यह मंत्र जप खुद न कर पाएं तो आप इसे हमारे द्वारा भी करवा सकते हैं। इस विषय में यदि आपको कोई और क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से मुझे अपडेट कर सकते हैं। हमारे द्वारा ज्योतिष की सलाह भी दी जाती है। ज्योतिष सलाह के लिए आप हमें स्क्रीन पर दिए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप सभी का समय शुभ हो। धन्यवाद।